हेलो गाइस तो कैसे हो आप लोग आई होप अच्छ होंगे तो मेरा नाम है रोहित कुमार और आज हम बी एसी फाइल नियर की बुक लीनियर अलजेबरा और इसका चेप्टर नमबर टू बेसिज एंड डुमेशन लीनियर कॉंबिनेशन की एक्जम्पल नमबर आठ को आज हम सोलव करेंगे ओके और पीशे की जितनी भी एक्जम्पल है मैंने और अरड़ी सोलव कर दी गई है वीडियो भी अप्लोड कर दी गई है आप ईजी से जाके प्लेइलिस्ट चेक कर सकते हो ओके अगर ऐसे नहीं चेक करना चाते तो उनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप या ओके तो करते हैं हम इस क्वेशन को सोल आप एच्पी 2019 में आया है इपोर्टन क्वेशन है आपने इसको डेफिनेशन के मताबिक समझना है कि लीनियर स्पेस क्या चीज है और लीनियर स्पेस क्या होता है टू स्केलर क्या होते हैं आपको जह चीज जानना बहुत ही यहां बरना तो क्राइमिंग करते रहोंगे तो जल्दी से हम करते हैं इसका शुलूशन पार्ट को सोल आउट आ जाते हैं एक फील के साथ ओके तो यह आपको प्यारा सा कोशन देख रहा है ठीक है भी एसी फाइलियर की लव फील के साथ करना है सार लव फील लव फील ओके आपको पता होना चाहिए कि बी क्या है एस क्या है ओके ओके तो और नोट आ जाए तो आपका किसी भी चीज़ का वैल्यू नहीं निकलने वाला है तो सबसे पहले हम लीनियर स्पेस की डेफिनेशन देख लेते हैं तो यह रहा आपके पास डेफिनेशन आपने पढ़ लेना किसी आपके मे clicking से होते हैं कि कि ए आक एंड बी बिलोंग टू रहा गया है कि इतना ठीक है न देखो न जे किसको को बिलोंग कर रहा है एस को कर रहा है तो हमारे उपना लिनियू क्परमूला का होता है यह पूरा लीनियर स्पेस का जो बी इगल टू आपसे लिखा गया है जो है ना आपका पता क्या है लीनियर स्पेस है ओके और जो आलफा बीटा है ना जे आलफा बीटा आपके स्केलर है क्या है जे स्केलर हैं बैक्टर नहीं या ओके बैक्टर अलग चीज़ है तो आपको इसको आलफा ए और आलफा भी आपके पास यह वाली हो जाएगी बी की आ decisively पुर सकते हैं मैंने बीटा बोल दीए पीशे तो चलो देखो किया है कैसे करना है जल्दी से हम करते है सको स्टार्ट तो क्लेशन पार्ट में करते हैं सबसे पहले डो पारट है ना हम क्या देखिवागे कैसे करना है वैंग nuovo electrolyte आलफा 2 पर फार्मूला लिखते हैं हम बीर making लिप दिया यह अब लिए यह सुटे है तो इसको पुट कर सबह dl ना है बेसे रहेगा क्योंकि जी स्कीव। मीट्रिस देखो क्या दे रखी है मैट्रिस दे रखी है 1 , 2 और 10 ओके दिख रहा है आपको कग आगे देखो प्लस आलफा टू ऐसे लिखा जाएगा यह दो को दूसरी बला मैट्रिस वन वन और माइनस वन ओके थोड़ा सा स्पीड पकड़ते हैं आलफा त्री ओर फाइव और माइनस टू देखो काफी दूनों के बाद बीडी आ रही है तो थोड़ा सा मैनेज कर लेना ओ थो मा टू आलफा बन को मा अलफा इसको बंद ग Days उतकर साथ मेठीकळाइ कर तो ऑलफा टू और यह भी आलफा तू होजाएगा मुल्टिकलाइट हो गरना है यह आल्फा थू हो जाएगा तीन नों के तीन पाट तू हो जाएंगे ओंगे ऑजे हो जो जाएका फोर अलफा यह कों मा का फाइव आलफा थ्री और आगे नहीं आएगा टू अलफा थ्री और बंद कर देनी है लब फील थोड़ा सा कट गया है को आगे देखो कैसे करना है किशार करनी है अब ओके डिया करना है वे आलफा आलफा बना गया मतलब देखो ये वाई जी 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 जीघ्व ये जी द टो एकस को एकस के साथ लेके चलना ना अलफा बना इसमें प्लस है तो फुलस कर दो ना अलफा तो आगे देखो क्या है और आलफा थ्री इतना तो आगया इसको अगर बंद ऑके अगे देखो तू अलफा बन आगे प्लस नहीं आएगा भीज में ब्लैक्ट आएगी ठीक है मुल्टिकल आएगा तू आलफा बन बीच में प्लस है तो इसको लिखो ना अलफा टू मतल बाई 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 लेके साथ अब देखो जे आ जाएगा आपका फाइव आलफा इतना तू क्लियर हुआ अब आगे देखो आगे तू जगह नहीं है न नीच लिख देता हूं अब देखो आलफा बन अब देखो जी प्लस है तो माइनस माइनस हो और देखो आपका आलफा 1 आलफा 2 और 4 किसके बराबर हो जाएगा तो किसके बराबर हो जाएगा एसको देखो 2 और 5 और बराबर हो जाएगा माइनस 3 के बराबर हो जाएगा इसके बाद हम करते हैं नेक्स पेज़ देखते हैं नीचे जगह बची हुई तो नीचे कर देखते हैं अब जहां से पूछाओ कि नोट पूछाओ थीक है नोट पूछाओ थीक नहीं निकल सकती आप क्या करना है आपने काम करना है जी क्या करना है एक्वेशन नमबर 1 और 3 को एड़ करके देखो ठीक है एड़ एक्वेशन 1 & 3 को एड़ करके देखो कैसे करना है एक्वेशन नमबर 1 लिख दो पूरी की पूरी लिख दो है नहीं आता है एलिमिनेशन मैंतर 10th क्लास में बुर की हो है आलफा 1 माइनस आलफा 2 और 2 आलफा 3 इस इकल टू 5 प्लस माइनस माइनस सो बचेगा तो 2 आलफा 3 और बचेगा शिक्स इसके बास हम देखो यहां से तू पर यहां पर करते हैं यह अलग था तो तो इसमें आलफा उन और आलफा 3 बच गया 6 बच गया आलफा 1 आलफा 3 तुझे कट जाएगा तुझे दर बच जाएगा तीन एक equation आपके पास यह आगी आप क्या काम करते हैं कौन सी equation को add करना है आपने आप 2 और 3 को add कर लेते हैं आपके अड़ करना है 2 और 3 2 आलफा 1 और आलफा 2 प्लस 5 आलफा 3 ठीक है लिख देना है अपने और आगे देखो आगे देखो तीन-तीन कॉम में लेड़ो तो आलफा 1 आलफा 3 ओके तो इधर बच गया तू तो तू के सोरी तीन कहां चला जाएगा तू के डिवाइड में चला जाएगा तो तू भाइठ री आजी यह बनगे आपके पास आलफा 1 और आलफा 1 और आलफा 3 की बैली बनगी तू बाइठ उर जहां पर भी आलफा 1 और आलफा 3 की बैली की बनगी धी थ्री आपके अगरणा है इन दोनों को सब्ट्रेक्ट करके देखो क्या घर कर दो यह चांड करके दैखो यहाद करके देखो नगा पास को तो मतलब जे भी 0 बच गया जे भी 0 बच गया तो इसका निकालने को कोई जे नहीं है ठीक है तो सभी 00 बने जे पूरा का पूरा 0 हो चुका है तो इसका मतलब कि आलफा बन आलफा टू और आलफा थ्री नौट पॉइंड ऐसा लिख सकते हो ओके तुझे था इस कोईश्टन का अंसर जो जो इसका सेकेंड पांट है वो नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा ओके तो ऐसे ही हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइबाइ एंड टे केर और जे वीडियो मेंबर्सिप बनों को होने वाले हैं ओके